नमस्कार अदाफ सस्रिकाल दोस्तों, बेक बॉस सीजन 15 के खर के अंदर लाइफ फीड में तेजस्वी प्रकाश एक बार फिर फूट फूट कर रो पड़ी, तेजस्वी प्रकाश के आँखों में एक बार फिर आसू थे, अब वज़ा जानकर आप भी पूरी तरह से रो पड लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारी यूटूब चानल कुएक टीवी नूज को सबस्क्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सबसे पहले कुएक टीवी नूज को आप सबस्क्राइब कर लें, बेल ऐकन के घंटे को आप जरूर दबा लें, चली आपको बताते है आज के इस खास रिपोर्ट में कि आखिर किस वज़े से सुबे सुबे तेजस्वी प्रकाश के आँखों से आसू निकलते हैं। यही बात हम आपको बताएंगे। सबसे पहले आपको बताना चाहते हैं कि बीते दिनों क्या हुआ। बीते दिनों लाइफ फीड में ये दिखाया गया जहां पर निशान्त भट सबसे बड़ा धोका देते हैं करन कुंद्रा और तेजस्वी प्रकाश को धोका देते हुए उनके पीट पिछे वार करते हैं। इस बाद से काफी ज़्यादा परेशान रहती हैं तेजस्वी प्रकाश करन कुंद्रा की वज़े से काफी ज़्यादा परेशान रहती हैं तेजस्वी प्रकाश क्यूंकि करन काफी ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं। इस बात से तेजस्वी प्रकाश भी emotional हो जाती हैं और निशान्थ भट से मिले धोके के बाद वो पूरी तरह से तूट जाती हैं निशान्थ भट का चेहरा जो हैं वो समझ नहीं पाती कि निशान्थ भट उसी के साथ रहे कर उनी की पीट पीछे इस तरह से वार करेंगे कभी सोचा नहीं था, यहां तक की इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद काम को लेकर भी निशांद भट जो हैं बहुत सारा आरोप लगाते हैं तेजस्वी प्रकाश पर सुबे-सुबे जैसे की तेजस्वी प्रकाश काम नहीं करती, काम चोर है और साती साथ सिर्फ और सिर्फ रोना सिर्फ और सिर्फ रोमैंस ही करते रती हैं करन कुंद्रा और तेजस्वी प्रकाश के रिष्टे पर वार कर रहे हैं अब इस वज़े से काफी जादा परेशान हो जाती हैं काफी इमोशनल हो जाती हैं और जिस तरह से उनके रिष्टे पर ब काम को लेकर भी उन पर जिस तरह से आरोप लगाया जा रहा है निशान भट, प्रतीक सहटपाल, जै भानुशाली, सिंभानाकपाल, नेहा बसीन, इन सभी लोगों ने जो आरोप लगा रहे हैं, मतलब तेजस्वी प्रकाश पर इस बार से काफी जादा आहत है, इसलिए सुब प्रकाश आज उनी के आँखों में आसू होते हैं, जो कि काफी हमें बूरा लगता है, दोस्तों, वेल, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे, दोस्तों, निशान भट ने जिस तरह से टास्क में, वी आईपी रूम से बाहर निकालने के लिए, करन और तेजु को, जो साजिश अच्छी, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे, दोस्तों, इस बार आप प्लीज हमें अपने कमेंट के तुरू जरूर बताएं